हम लोग एंगल इन Radian अभी डिफाइन करेंगे। तो एंगल इन Radian कैसे डिफाइन करते हैं, तो सपोज ये आपका इनिशियल लाइन हुआ, इसको कुछ नाम दे देते हैं। अभी इनिशियल लाइन को नाम दे दिए ओ ए, और ये इनिशियल लाइन रोटेट किया और रोटेट करके एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करके यहाँ पहुँच गया, इसको नाम दे देते हैं ए डैश। अब सपोज ये एंगल चला थीटा और हम बोल रहे हैं कि थीटा Radian, तो थीटा Radian क्या होता है कि सपोज ए से ए डैश जब चला तो आर्क लेंथ चला एल, यहाँ से यहाँ जब चला तो आर्क लेंथ चला एल। तो आर्क लेंथ एल कब चला, जब इसका रेडियस था ओ ए, मान लीजिए ओ ए डंडा जो है, ओ ए इनिशियल साइड जो है, इसका लेंथ है आर, तो जब आर लेंथ है तब ना एल चल रहा है। तब अगर हम पूछे कि अब डंडा का लंबाई वन यूनिट होता तो आर्क लेंथ कितना चलता, एल बाई are. इसी पर डिफाइंड है, वन यूनिट पर ही डिफाइंड है कि अगर जो डंडा चल रहा है, जो इनिशियल, अ, साइड चल रहा है, अ, रोटेट कर रहा है, तो उसका अगर लेंथ वन यूनिट होगा तो आर्क लेंथ जितना आएगा, आर्क लेंथ जितना आएगा तो उसी आर्क लेंथ को हम लोग क्या कहेंगे, एंगल इन Radian कहेंगे। तो एंगल इन Radian कितना हो गया, थीटा बराबर एल बाई are Radian. हम लोग सिंपली थीटा बराबर एल बाई are भी लिखते हैं और Radian नहीं लिखते हैं, क्योंकि ये अंडरस्टूड है, लिखने का ज़रूरत नहीं पड़ता है। मान लिया गया है कि अगर थीटा बराबर एल बाई are सीधा लिखा हुआ है तो ये Radian में ही है, अंडरस्टूड है कि यहाँ यूनिट Radian है। डिग्री के केस में ऐसा नहीं है, डिग्री के केस में आपको लिखना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए कि अगर थर्टी डिग्री आ रहा है तो थर्टी डिग्री ऐसे सिंबल लिखना पड़ेगा, मिनट है तो वन मिनट या टू सेकेंड है तो टू सेकेंड ऐसे सिंबल लिखना पड़ता है। लेकिन रेडी-, Radian के केस में यूनिट नहीं भी लिखते हैं तो अंडरस्टूड रहता है कि, अ, आपका जो एंगल है वो Radian में है। तो एंगल इन Radian क्या हुआ कि अगर, अ, जो इनिशियल साइड है उसका लेंथ अगर वन यूनिट है और रोटेट कर रहा है तो सर्कुलर पाथ में ही रोटेट करेगा, क्योंकि ये फिक्स, अ, पॉइंट से, एक फिक्स पॉइंट से, अ, अगर कोई एक, अ, फिक्स्ड लेंथ रोटेट करता है, फिक्स पॉइंट के अलॉन्ग फिक्स्ड लेंथ रोटेट करता है तो सर्कुलर पाथ ही बनता है। तो इस सर्कुलर पाथ का अगर रेडियस वन यूनिट होगा तो वन यूनिट होगा सर्कुलर पाथ का ये जो सर्कुलर सर्कल बनेगा उसका अगर रेडियस वन यूनिट ही हो, वन यूनिट होगा तो जितना आर्क लेंथ चलेगा उसी को हम लोग कहते हैं एंगल इन Radian. तो यहाँ पर चूंकि आर यूनिट था रेडियस तो आर्क लेंथ कितना चल रहा था एल, तो हम लोग निकाल लिए कि अगर आर का वैल्यू वन यूनिट होगा तो आर्क लेंथ कितना चलेगा, एल बाई आर चलेगा, और इसी को हम लोग कहते हैं Radian. तो एंगल कितना हो गया एल बाई आर, थीटा बराबर एल बाई आर Radian. इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं थीटा बराबर एल बाई आर. तो अगर हम पूछे कि एक कंप्लीट चक्कर लगाता है अगर इनिशियल साइड यहाँ से एक कंप्लीट चक्कर लगाता है तो कितना Radian एंगल चलेगा, देख लेते हैं। यहाँ से अगर चला और ये कंप्लीट पूरा एक चक्कर लगाता है तो इस सरकमफेरेंस के बराबर पाथ चलेगा, आर्क लेंथ जो है वो हो जाएगा सरकमफेरेंस के बराबर। तो उस केस में थीटा कितना हो जाएगा, थीटा बराबर हो जाएगा two pi r by r, क्योंकि ये आर्क लेंथ एल, एल जो है वो एल कितना हो जाएगा सरकमफेरेंस के बराबर, सर्कल के सरकमफेरेंस के बराबर, तो वो होगा two pi r, r r cut गया, कितना बचा टू पाई Radian. तो एक कंप्लीट रोटेशन में, एक कंप्लीट रोटेशन में कितना एंगल चलता है, एंगल चलता है टू पाई Radian, Radian के रिस्पेक्ट में टू पाई। तो वन कंप्लीट रोटेशन में अगर हम डिग्री में पूछें तो डिग्री में 360 डिग्री, और वन कंप्लीट रोटेशन में Radian में पूछे तो टू पाई Radian. तो हम यहाँ से Radian और डिग्री में रिलेशन निकाल सकते हैं। कैसे, वन कंप्लीट रोटेशन में टू पाई Radian और वन कंप्लीट रोटेशन में 360 डिग्री। तो एल एच एस बराबर है यहाँ, तो आर एच एस भी तो बराबर होगा, तो 360 डिग्री और टू पाई दोनों बराबर होगा। तो यहाँ पाई Radian में कितना डिग्री हो जाएगा, 360 बटे दो एक सौ अस्सी डिग्री। तो पाई Radian में होता है 180 डिग्री। और, अ, हम लोग जानते हैं कि वन डिग्री बराबर होता है 60 मिनट और एक मिनट में होता है 60 सेकेंड। तो यहाँ से हम लोग अब सारा रिलेशन निकाल सकते हैं कि, अ, Radian से डिग्री में, डिग्री से मिनट में और मिनट से सेकंड में, ये सब रिलेशन हम लोग को पता हो गया। तो यहाँ हम लोग सीख गए Radian. Radian क्या होता है कि अगर, अ, जो सर्कुलर पाथ है उसका रे-, रेडियस है वन यूनिट, तो आर्क लेंथ जितना चलता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं, अ, Radian कहते हैं।